जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? स्वागत करता हूं आपके अपने भाई के यूट्यूब चैनल PREDICTION RAJA में। दोस्तों अभी हम बात करेंगे टाटा वुमेन्स प्रीमियर लीग जो कल से खेला जाएगा, Gujarat women versus Mumbai Indians women के बीच में खेला जाएगा पहला मुकाबला। इसको लेके हम डिटेल्स में देखेंगे, परखेंगे, फिर हम बात करेंगे अपनी फैंटेसी टीम को लेके। आपको मैं वीडियो के स्टार्टिंग में ही बोल दूं, अभी जो हम देखेंगे वो महज एक अपना डेमो टीम होगा। फाइनल टीम में जो भी बदलाव होगा उसका अपडेट आपको सिर्फ और सिर्फ मेरा टेलीग्राम चैनल पे देखने को मिल जाएगा। टेलीग्राम चैनल से जुड़ने के लिए आपको एक छोटा सा काम करना है, चले जाना है इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन में। वहां पे जाने के बाद आपको सबसे टॉप कमेंट में देखने को मिलेगा मेरा टेलीग्राम चैनल का लिंक, उसके ऊपर क्लिक करके आप सभी को टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन हो जाना है। और दोस्तों यहाँ पे मैंने एक गिव अवे रखा है कि आप लोगों को जाना है कमेंट सेक्शन में, वहाँ पे आप लोगों को कुछ भी कमेंट करना है जो भी आपको अच्छा लगे। आप लोगों में से किसी एक यूज़र को 500 रुपीज़ फ़ोन पे के थ्रू गिफ्ट किया जाएगा। ध्यान रहे वही कमेंट वैलिड होगा जिससे यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब और आ, कह सकते हैं कि वीडियो लाइक होना चाहिए, तभी आपका कमेंट यहाँ पे वैलिड होगा। ये तो हो गया गिव अवे नंबर वन। उसके बाद दूसरा गिव अवे क्या है कि आप लोगों में से किसी दो लकी यूज़र जो एक्सचेंज 22 खेलते हैं उनके वैलेट में हंड्रेड हंड्रेड नहीं दोस्तों थाउजेंड रुपीज़ रियल कैश दोनों को दिया जाएगा। मतलब दो हज़ार रुपीज़ का गिव अवे हो गया एक्सचेंज 22 पे, जहाँ पे आप लोगों में से दो किसी लकी भाई को मिलने वाले हैं thousand rupees real cash each. ध्यान रखिएगा रियल कैश है, कोई बोनस नहीं है। तो ये दो तरह का गिव अवे आप लोगों के लिए है। दोनों में टर्म्स एंड कंडीशन एक ही है कि वीडियो लाइक और यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब होना ही चाहिए। अब दोस्तों बात करूं विनिंग परसेंटेज को लेकर, तो मुझे on paper Mumbai Indians women की टीम काफ़ी स्ट्रॉन्ग नज़र आ रही है, लेकिन गुजरात वुमेन को आप कतई इग्नोर करके नहीं चल सकते हो। इनके पास सॉलिड प्लेयर है बेथ मूनी प्लस ए गार्डनर। फिर भी अगर हम बात करेंगे विनिंग परसेंटेज को लेकर, तो मेरे अकॉर्डिंग मुंबई इंडियंस वुमेन के विनिंग चांसेस होंगे यहाँ पे 60% और गुजरात वुमेन के विनिंग चांसेस होंगे 40%। अब यहाँ पे अगर हम बात करेंगे पिच रिपोर्ट को लेकर, ये जो पिच है वो आपको दिखेगा। आप कह सकते हो कि भले ही आपको पेसी विकेट दिखे, लेकिन यहाँ पे स्पिनर्स गेम में रहेंगे और ठीक ठाक स्कोर यहाँ पे बनते हैं। तो आप नॉर्मली यहाँ पे 155 160 का स्कोर उम्मीद करके चल सकते हो। वुमेन्स मैच है तो थोड़ा बहुत अपसेट वाले मुकाबला भी आपको देखने को मिल जाएंगे। अब यहाँ पे आपको एक चीज़ और ध्यान रखना है कि चेसिंग करना थोड़ा सा ईजी रहता है as compare to batting first. तो आप ये ध्यान में लेकर चलेगा, जो टीम चेस करेंगी उसके लिए थोड़ा सा आसान रह सकता है उस टारगेट को चेस करना। अगर हम बात करेंगे यहाँ पे गुजरात वुमेन की तरफ से हमारी जो चार से पाँच प्लेयर हमारी टीम में रहेंगी, उसमें बेथ मूनी एक मस्त पिक वाली प्लेयर हो जाएंगी। बाकी अभी तक कोई लेट न्यूज़ निकल के नहीं आया कि कौन सा प्लेयर अवेलेबल होंगी या फिर नहीं अवेलेबल होंगी। तो अगर कोई नहीं अवेलेबल होंगी तो मैं आपको टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा।
विकेट के पीछे मैंने बैथ मुनी के लिया हुआ है। इसके अलावा मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप बैटिंग ऑर्डर भी देख लीजिएगा जो मैं टेलीग्राम पे शेयर करूंगा। वहां पे अगर आपको यस्तिका भाटिया टॉप ऑर्डर में बल्लेबाजी करते दिखे तब तो आप उनको लेके सोचिएगा, अदरवाइज आप उनको अपने टीम से ड्रॉप कर दीजिएगा। बैटिंग से बात कर लूँ तो हरमनप्रीत कौर आपकी टीम में होनी चाहिए। उसके अलावा मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि पहले आप ऑलराउंडर जोन में आ जाओ। dream11 पे आपको अधिक से अधिक ऑलराउंडर प्लस बॉलर अपने टीम में लेके जाने हैं। ऑलराउंडर से नेटाली सीवियर, एमिलिया कर, ये गार्डनर, हेले मैथ्यूज, ये चार आपके टीम में होना ही चाहिए। लेकिन मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि अगर गुजरात के पास मेन चार ही बॉलर होती हैं तो डॉटिन आपके लिए as a fifth bowler plus batswoman भी हो जाएंगी, तो आप उस कंडीशन में डॉटिन को भी ट्राई कर लीजिएगा। और गुजरात वुमेन एनाबेल सदरलैंड को किस तरीके से ट्रीट करती है, अगर ये पैकेज के रूप में ट्रीट करती है तो फिर आपके लिए अच्छी खासी पिक बन जाएंगी। बीच में अगर कुछ लेट न्यूज़ निकलता है कि नहीं स्पिनर के लिए भी ज़्यादा मदद होगा तो आप स्नेह राणा को भी अपनी टीम में बैक कर सकते हो। अब यहाँ पे ध्यान रखिएगा, आईपीएल की तरह यहाँ पे रूल्स नहीं है कि आपको चार ही ओवरसीज प्लेयर रखने हैं, आप यहाँ पे जो है ओवरसीज पांच प्लेयर लेके चल सकते हो। बात करूँ बॉलिंग में तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि हैदर ग्राहम को ट्राई कर लीजिए। एम आई इंडियंस यहाँ पे मुंबई इंडियंस वुमेन अगर इनको मौका देती हैं तो फिर आपके लिए अच्छी खासी पिक बन सकती है। फिर मुंबई इंडियंस वुमेन जो है पूजा वस्त्रवकर को भी मौका देंगी। रीज़न क्या है कि एक तो इंडियन प्लेयर है, दूसरी बात ये बॉलिंग प्लस बैटिंग दोनों से पॉइंट देंगी, तीसरी बात हरमनप्रीत कौर की बहुत क्लोज इनको माना जाता है। उसके अलावा गुजरात वुमेन जो है जॉर्जिया वेरहम को यहाँ पे खिलवाएंगी तो ये आपके लिए अच्छी पिक बन जाएंगी। बाकी देखने वाली बात होंगी आई वोंग को, जो कि इंग्लैंड वुमेन की अच्छी पेस गेंदबाज मानी जाती है, इसको मुंबई इंडियंस वुमेन खिलवाती हैं या फिर नहीं खिलवाती हैं। बाकी नीचे से मुझे कोई लग नहीं रहा है आपको खेलते दिखने वाली हैं। ध्यान रखिएगा मानसी जोशी इंडियन वुमेन की स्टार बॉलर कभी बना करती थी, भले ही अभी इनकी टीम में जगह नहीं बन रहा है। पिच में अगर पेसर्स के लिए मदद रहा तो आपके लिए मानसी जोशी अच्छी पिक बन सकती हैं। बाकी dream11 पे आप क्या कीजिएगा, मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप यहां से जो है अपनी टीम में स्नेह राणा को ले सकते हो। तो dream11 का टीम आप कुछ ऐसा ट्राई कीजिएगा जहां पे बेथ मुनी आपकी टीम में होंगी, हरमनप्रीत कौर होंगी, सीवियर होंगी, कर होंगी, Gardner, Matthews, Dottin, Sneh Rana, Georgia Wareham, Pooja Vastrakar और हैदर ग्राहम। उसके अलावा अगर हम बात करेंगे बाकी सारे एप्लीकेशन पे तो आपको वहाँ पे दो तीन चेंज करने होंगे। पहले आप डॉटिन और स्नेह राणा को ड्रॉप कर दो, क्योंकि आप जो है बाकी सारे एप्लीकेशन पे मैक्सिमम चार ऑलराउंडर ही ट्राई कर पाओगे। तो डंकली को आप यहाँ से उठा लो गुजरात वुमेन का। फिर अगर मुंबई इंडियंस वुमेन सी ट्रायन को प्लेइंग इलेवन में मौका देती है तो फिर आपके लिए अच्छी पिक बन जाएंगी। इनके अलावा मैं आपको रिकमेंड करूंगा हरलीन दियोल गुजरात वुमेन की तरफ से अच्छी पैकेज हो सकती है और ये यहाँ पे गेंदबाजी भी करते आपको नजर आ सकती हैं। इनके अलावा एस मेघना को भी आप लोग चाहो तो ट्राई कर सकते हो, हार्ड हिटर बल्लेबाज मानी जाती है। साथ में डी हेमलता भी आपके लिए ठीक ठाक पिक बन जाएंगी, बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों से पॉइंट देंगी। और रिसेंटली अमनजोत कौर बेहतरीन खेल के आ रही है और इंडिया वुमेन की तरफ से भी इन्होंने रिसेंटली डेब्यू किया हुआ था, तो आप कह सकते हो कि पकी पकाई प्लेयर बन चुकी हैं, आप अपनी टीम में लेके जा सकते हो।
फिलहाल मैंने अपने टीम में हरलिन दियोल को जगह दिया हुआ है। तो बाकी जो भी एप्लीकेशन है वहाँ पे बस मैंने दो चेंजेस किए हुए हैं। अपने टीम में डॉटिन स्नेराना को ड्रॉप करते हुए डंकली और हरलिन दियोल को जगह दिया हुआ है। बात करूँ कैप्टन वीसी को लेकर तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा ये चार प्लस वैत मुनि प्लस दोस्तों आप हरमनप्रीत कौर को भी कैप्टन वीसी चाहो तो देके जा सकते हो। मिनी जीएल जीएल में आप लोग हैदर ग्राहम को ट्राई कीजिएगा, ये लीग की बहुत बड़ी प्लेयर मानी जाती है। अभी के लिए मैंने अपना कैप्टनसी का जो भार है वो सौंपा है यहाँ से ए गार्डनर के ऊपर और वीसी मैंने बनाए हैं अमीलिया कर को, बाकी एनसीवीयर और हेले मैथ्यू, साथ में बेथ मुनी भी हमारे रडार में रहने वाली हैं। तो फाइनल टीम में जो भी बदलाव होंगे उसका अपडेट मैं आपको टेलीग्राम चैनल पे दे दूंगा। रिपीट कर दूं, टेलीग्राम चैनल से जुड़ने के लिए आपको छोटा सा काम करना होगा। इसी वीडियो के फर्स्ट कमेंट में आपको देखने को मिल जाएंगे टेलीग्राम चैनल का लिंक, उसके ऊपर क्लिक करके आप सभी भाई को वहां पे ज्वाइन कर लेना है। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अगर दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय। एंजॉय कीजिए, अच्छा खासा विन कीजिए।